नमस्कार दोस्तों, aim with Rakesh YouTube channel में आप सबका जोरदार स्वागत है। देखो, अब आप उस दुराहे पर खड़े हो जब आपके सर पर आपका एग्जाम है और आप सबको पता है अक्टूबर के मिड में, है ना, यानी कि मोस्ट प्रोबेबली कहें तो 17 अक्टूबर को आपका एग्जाम होने की संभावना है। JUNIOR SUPERTET का एग्जाम मोस्ट प्रोबेबली है, मतलब इस तरह के सोर्सों से हमें मालूम पड़ा है कि आपका एग्जाम जो है सेवनटीन्थ ऑफ अक्टूबर को संभावित है। यानी कि अब एक नॉर्मल बच्चे के दिमाग में जो तैयारी कर रहा है काफ़ी दिनों से, कुछ प्रश्न आते हैं और उनमें से जो मोटे-मोटे प्रश्न आते हैं जो मैं आपके कमेंट सेक्शन में देखता हूं या फिर आप हमें फ़ोन लगा के जो बताते हैं, उन सबको मद्देनज़र रखते हुए मैं दो, दो चीज़ों पर निष्कर्ष पे पहुंचाऊंगा। अगर कंक्लूजन की बात करें तो वो कौन से आपके मन में दो मोटे-मोटे प्रश्न हैं उनकी बात करते हैं। देखो, आज आप एक स्टूडेंट बने यहाँ खड़े हो और आपके पास यहाँ से दो रास्ते निकल के आते हैं। कौन से रास्ते? देखो, आपको एग्जाम अगर क्लियर करना है, अगर ये स्टूडेंट को ये एग्जाम क्लियर करना है तो इसके पास कौन से दो रास्ते होते हैं, या फिर आप ही नहीं, इस दुनिया का कोई भी स्टूडेंट हो जिसके सर पर एग्जाम पड़ा हुआ है तो वो किस तरह से उस एग्जाम को क्लियर करे, उसके पास दो रास्ते यहाँ से होते हैं। एक तो, एक तो रास्ता है कि आपने इतनी अपने, अपने कॉन्सेप्ट्स को इतना बिल्ड कर लिया है, कोई भी सब्जेक्ट है, कोई भी सब्जेक्ट है, आपने उस पर इतनी महारत हासिल कर ली है कि सिर्फ अगर आप प्रैक्टिस कर जाओ, क्या कर जाओ, सिर्फ प्रैक्टिस कर जाओ तो आपका काम हो जाता है। तो यहां पर हम प्रैक्टिस की बात कर लेते हैं कि सिर्फ वो बच्चा जिसको सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस करनी है, क्वेश्चंस मिल जाए, प्रैक्टिस करे और काम हो जाए उसका, ठीक है। यानी कि सिर्फ और सिर्फ फोकस करना है प्रैक्टिस पर, कॉन्सेप्ट की कोई भी लोड नहीं है, ठीक है। अब दूसरा प्रश्न, ऐसा बच्चा जिसके मन में ये सवाल आते हैं कि मेरा तो कुछ ज़्यादा अच्छे से प्रैक्टिस भी नहीं है और ना ही मेरा कोई कॉन्सेप्ट डेवलप है, यानी कि कॉन्सेप्ट में पंगा है। अगर आपके कॉन्सेप्ट्स में पंगा है, और देखो बेसिकली हम अगर यहाँ किस सब्जेक्ट की बात कर रहे हैं, यहाँ पे हम मैथ्स की बात कर रहे हैं। बेसिकली मैं आपको मैथ पढ़ा रहा हूँ तो मैं आपको मैथ्स की बात करके यहाँ पे बताऊंगा और सारे जो भी बातें हमारी होंगी वो मैथ्स के कॉन्टेक्स्ट में होंगी, है ना, परिप्रेक्ष्य में, इसी के परिप्रेक्ष्य में हम सारी बातें कर रहे होंगे। अब देखो यहां पर आपको जरूरत है अपने कॉन्सेप्ट को बिल्ड करने की, लेकिन फिर आपको अपने दिमाग में ये सोचना होगा मेरे पास कितना समय है और मुझे करना क्या-क्या है। तो आपको करना क्या है, आपको ना बेसिक से सबसे पहले क्या करना है, अगर आपके कॉन्सेप्ट बिल्कुल बिल्ड नहीं है, है ना, मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूं जिनके अच्छे से कॉन्सेप्ट हैं। अगर आपके कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर हैं तो आप अभी इसी वक्त इस वीडियो को छोड़ दो, क्योंकि कोई मतलब नहीं है आगे बढ़ने से, क्योंकि आपका टाइम वेस्ट ही होगा। जो आप इधर समय लगाते कहीं और लगाइए। मैं इन लोगों की बात नहीं कर रहा हूं जिनको सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस की जरूरत है, मैं बात कर रहा हूं जिनको कॉन्सेप्ट की जरूरत है, है ना। हालांकि मैं इसकी भी थोड़ी सी बात करूंगा आगे जाके, अगर आप लास्ट तक बने रहते हैं तो आपको पता पड़ेगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं। देखो, कॉन्सेप्ट जिसके बिल्कुल भी वीक है, जिसको बिल्कुल नहीं पता है कि क्या कॉन्सेप्ट में करना है और क्या करना है क्या नहीं करना है, तो सबसे पहले दोस्त आपको ये एनालिसिस करना होगा कि आपके पास समय कितना है, यानी कि टाइम कितना है, आपके पास टाइम कितना है, पहली चीज। और दूसरा आपको करना कितना है, how much you need to put in, यानी कि आपको करना कितना है, कितना समय और कितना करना है। अगर आप इन दो चीजों को डिसाइड कर लेते हो कि मुझे इतना करना है, भाई ये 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 चीज है, मुझे इतना करना है और मेरे पास इतना समय है। अब देखो मैं अब आपको बताऊं कि अब आपके पास जितना समय है उसमें आप क्या-क्या कर सकते हैं। तो मैं अगर आपको मैथ्स के पर्सपेक्टिव, पर्सपेक्टिव से बात करूं तो मैं आपको बोलता हूं सबसे पहले आप निपटाइए परसेंटेज, ठीक है। दूसरे नंबर पर आप निपटाइए प्रॉफिट एंड लॉस, तीसरे नंबर पर आप निपटाइए, सॉरी प्रॉफिट एंड लॉस से भी पहले एक चैप्टर कर लो रेशियो, बहुत छोटा सा है, काम आएगा आपको। तीसरे नंबर पर निपटाइए प्रॉफिट एंड लॉस। और अगर फिर आपके पास समय मिले तो एस आई, सी आई, इन चीजों पे फोकस करिए और फिर बाकी जितने भी चैप्टर उनको धीरे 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 निपटाते रहिए। लेकिन सबसे पहले आपको इन चैप्टरों पे अपनी कमांड बनानी होगी, क्योंकि ये वो चैप्टर है ना भाई जिनसे बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स निकल के आते हैं, यानी और दूसरे चैप्टर इस पे रिलाई करते हैं। मान के चलो अगर और दूसरे दस चैप्टर हैं तो इन चार चैप्टरों पे वो बाकी के छह चैप्टर रिलाई करेंगे, है ना। तो ये चैप्टर वन टू थ्री कितने भी और चैप्टर हों वो इन्हीं से निकल के आएंगे, आप देखिएगा। तो आपको करना क्या है, आपको अपने इन चैप्टर्स पे फोकस करना है, कॉन्सेप्ट करना है। अब यहां से भी आपके पास दो रास्ते हैं, आप कैसे करना चाहते हैं, ठीक है। मैं बिल्कुल जेन्युइन बात करूंगा यार, कोई भी फेक बात आपके सामने नहीं करूंगा। जैसा आप हमारा नेचर जानते हैं, इस चैनल पर जितने भी हैं वो कैसे हैं आप सब जानते हैं, ठीक है। मैं सिर्फ आपको ये बता रहा हूं कि आपके अगर कॉन्सेप्ट वीक हैं तो आप यहां से दो काम कर सकते हैं। एक तो भाई अच्छी सी कोई किताब लेके आ जाओ, या फिर आपके पास होगी, उस किताब से आप खुद क्वेश्चन ढूंढो, खुद अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर करो। एक तो ये रास्ता है, और दूसरा एक होता है पेड कोर्स भाई, ठीक है। इस समय में अब देखना, आप बो-, आप बोलोगे ये पेड कोर्स की बात कर रहे हैं, लेकिन आप ये देखिएगा कि यहाँ पर जो आपका, जो आपको बचाने का काम करता है वो होता है पेड कोर्स। किस तरह से? क्योंकि आपको कुछ भी मेहनत नहीं करनी है, अब आपको सीधा-सीधा, क्योंकि आपके पास उतना समय भी नहीं है कि आप उतनी डीप में जाके सारी चीज़ें देखें, तो आपको करना क्या होता है यहाँ पर, आपको सिर्फ उस कोर्स को लेके और उसमें जो कॉन्सेप्ट बनाए हैं, दिए हैं, उनके नोट्स बना के उनको रिवाइज करना है। और आपको पता है उसमें प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस भी मिल जाते हैं, तो आप वहां से प्रैक्टिस कर लेते हैं। तो आपका जो एक मेंटल स्ट्रेस था बैक एंड पे कि मुझे कहां से और क्या-क्या करना है, वो क्लियर हो जाता है। बस आपको सिर्फ करना होता है। ये होती है पेड कोर्स की खासियत, खासियत। और बुक में क्या होता है कि आपको ये भी डिसाइड करना है कि मुझे करना क्या है, और ये भी डिसाइड करना है कि कितना करना है। और तीसरी बात तो चली रहती है, जो समय का घंटा जो आपके ऊपर लटकता रहता है वो तो आपको देखना ही है, है ना, वो एक अलग स्ट्रेस पैदा करता है। तो अब आपको मिले जुले तौर पर ये जो पूरी कहानी है, आप कहीं ना कहीं इसी कहानी के अंदर अपने आप को पाते होंगे।
अब आप खोज लो आप किस कैटेगरी में आते हैं। अगर आप नंबर वन कैटेगरी में आते हैं तो कुछ और बात है, अगर आप नंबर टू कैटेगरी में आते हैं तो कुछ और बात है। तो ये सारी चीजें आपको अपने जहन में रखनी होगी। अब आपके पास सवाल आता है कि भाई अगर हमने कॉन्सेप्ट कर रखे हैं, है ना, हमारे कॉन्सेप्ट्स अच्छे हैं, जो पहले नंबर की बात कर रहा हूं जिसको सिर्फ प्रैक्टिस की जरूरत है, तो हम प्रैक्टिस कैसे करें और कहां से करें। ठीक है, एक तो ये बात हुई। तो देखो प्रैक्टिस कहां से करें और कैसे करें ये बड़ा ब्रॉड टॉपिक हो जाता है। आपको कुछ नहीं करना है, आपको एक किताब को इसी ले लेनी है जो भी आपका मन करे अब वो। और दूसरा आप क्या कर सकते हैं, आप पेड कोर्स में भी एनरोल कर सकते हैं। जैसा कि आपको पता है हमारा खुद का कोर्स है भाई, है ना, आप वहां पर एनरोल करके बहुत जल्दी स्पीड में डाल के, है ना, उसको चीज़ों को बहुत स्पीड अप करके सारी चीज़ें जल्दी एक एक बार रिवाइज कर लो। क्यों? क्योंकि आपने अगर सारे कॉन्सेप्ट कर रखे हैं तो अब आपको रिवीजन की जरूरत है, ठीक है, और वो रिवीजन फास्ट फॉरवर्ड मोड में होना चाहिए, इतने फास्ट तरीके से हो कि आप उसके क्वेश्चंस भी कर लें। और एटलीस्ट एक टॉपिक पर आपको 50 से 60 क्वेश्चन करना है, कुछ नहीं करना है बस। जैसे मैंने अगर एक, दो, तीन और चार टॉपिक आपको बताए हैं तो चारों में से इसमें से 50-60, 50-60 इसमें से 50-60 इसमें से 50-60 इसमें से, यानी कि टोटल अगर आप बोलोगे तो कहीं ना कहीं आपको 200 से 300 प्रश्न अगर आप कर लेते हो तो आप एक इस, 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 इस स्थिति में आ जाओगे कि आप बहुत अच्छे से कुछ ना कुछ आगे जरूर कर लोगे इसमें, इस पेपर में, है ना। आप पेपर के बाहर आते हुए ये नहीं कहोगे कि बाकी तो सब हो गया, बाकी गणित ने बैंड बजा दी यार, ऐसा आपके मन में नहीं आएगा। आप बोलोगे यार जितना भी हुआ मैंने कहीं से भी दिमाग लगाया लेकिन लगा लिया, कुछ ना कुछ अच्छा करके आ गया। आपको एक आशा की किरण जरूर दिखेगी। और सबसे पहली बात, एक दिमाग अपने दिमाग में रख लेना, जो मैं बात बता रहा हूँ, इन सारी चीज़ों को जो भी आप पेड कोर्स करें उसके लिए भी पैसे लगते हैं भाई, है ना, या फिर आप किताब लेने जाएं उसके लिए भी पैसे लगते हैं। सबसे पहले इसको खर्च मानने की गलती बिल्कुल ना करें। साफ-साफ और कड़े शब्दों में मैं बोल रहा हूं, इसको खर्च ना बोलें, इसको इन्वेस्टमेंट बोलते हैं जो आप अपने ऊपर करते हैं। ठीक है भाई, एक व्यक्ति है जिम जाता है, वो अपनी बॉडी के ऊपर खर्च करता है, तो खर्च थोड़ी है, वो एक तरह का इन्वेस्टमेंट है जिससे आपको एक अच्छी हेल्थ मिल रही है, एक अच्छा स्वास्थ्य मिल रहा है, एक अच्छी फिजिक मिल रही है, आपको एनर्जी मिल रही है। और ऊर्जा का तो कोई मोल ही नहीं है, आपको पता है, आपको ऊर्जा जो चीज़ दे दे वही चीज़ अमूल्यवान है, है ना। मूल्यवान तो आप समझ ही रहे हो कितना मूल्यवान हो सकता है कोई चीज़ आपके लिए। तो इस बात को मेरी याद रखिएगा, आप इसको खर्च ना बोलकर इन्वेस्टमेंट बोलें, निवेश बोलें अपने, अपने कामों में। ठीक है, तो ये बात हुई। अब आपके जहन में आ रहा होगा कि हम कैसे करें इन सारे पेड कोर्स जो आपने डाले हैं, है ना। लोग बच्चे कौन कमेंट्स में पूछते हैं कि कैसे करें सर, समझ ही नहीं आ रहा है, कहाँ पे जाएं, क्या करें क्या ना करें। तो उसके लिए मैंने आपको बताया है कि कैसे आपको ये सारी चीज़ें करनी है, कहाँ पे आपको ये सारी चीज़ें मिलेंगी। अब मैं सिर्फ उनके लिए बता रहा हूँ जो जो चाहते हैं कि हमें ये पेड कोर्स खरीदना है और हम कैसे आगे चलें, तो उनके लिए है। अगर आप उन लोगों में से हैं जिनको पेड कोर्स बिल्कुल नहीं लेना है तो आप यहाँ पे छोड़ सकते हैं, आप अपनी पढ़ाई करिए, इस वीडियो को आगे देखने का कोई मतलब नहीं बचता है। लेकिन अगर आप चाहते हैं, आपके अंदर जिज्ञासा है कि थोड़ा बहुत सीख लें ताकि वो जो सीख है आपके पेपर में काम आए, तो उसके लिए, उन लोगों के लिए ये पेड कोर्स है और मैं बता रहा हूँ कि अब आपको कैसे लेना है। तो how to purchase maths course, है ना, क्योंकि मैंने मैथ्स का कोर्स आपको बना के AIMKRITI App पर डाल दिया है, तो आप वहां से ये कैसे लेंगे, वो थ्री स्टेप प्रोसेस है। बस you just have to take the three step, आपको सिर्फ तीन स्टेप लेने हैं और उसके बाद आपका कोर्स आपके हाथ में आ, आ जाएगा। ठीक है, तो वो कौन से तीन स्टेप हैं मैं, मैं वो बताने की कोशिश कर रहा हूं, बहुत गौर से और बहुत ध्यान से सुनिएगा भाई, है ना। वो पहला स्टेप है आपको रजिस्टर करना है, ठीक है। अच्छा, इससे भी पहला, पहला सबसे पहला जो कौन सा है वो मैं बता रहा हूँ। सबसे पहला स्टेप, तीन स्टेप से पहले जो पहला स्टेप है, उससे पहला स्टेप है कि आपको प्ले स्टोर से जाके ये जो AIMKRITI App है इसको इंस्टॉल कर लेना है। ठीक है, मैंने इंस्टॉल कर रखा है इसीलिए ये वाला फोटो डाला है, आपको ओपन करके सारी चीजें मिलेंगी। तो आपको सबसे पहले AIMKRITI by Aim with Rakesh ये वाला जो ऐप है आप इसको डाउनलोड कर लीजिए। डाउनलोड करके आप इसको ओपन करिएगा तो उसके बाद आपको तीन स्टेप फॉलो करनी है, जस्ट थ्री स्टेप। सबसे पहला आपको रजिस्टर करना है अपने फ़ोन से, है ना, आपको अपनी थोड़ी बहुत डिटेल्स डालनी होंगी। उसके बाद जैसे ही आप अपनी बहुत नॉमिन बहुत बहुत शॉर्ट फॉर्म शॉर्ट तरीके से हो जाएगा रजिस्ट्रेशन आपका ओटीपी डाल के। दूसरा, दूसरा जब आप बढ़ोगे तो आपको बहुत सारे सेक्शंस में सबसे ऊपर दिखेगा पेड सेक्शन, है ना, पेड कोर्सेज का, उस पर क्लिक कर दीजिए। और अब आप वहां पर क्या देखेंगे, आपको वहां पर एक कोर्स दिखेगा जिसमें आप क्लिक करेंगे और वहां पर आप अगर आप क्लिक करके उस पेड कोर्स पे, यानी मैथ्स का पेड कोर्स जो है, है ना, मैथ्स का जो कोर्स है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो सारी डिटेल्स आपको वहां मिल जाएंगी और वहां पर पेमेंट की लिंक पर आप क्लिक करके पेमेंट कर सकते हैं। बस this is all you have to do, है ना। बस आपको ये तीन चीजों का ख्याल रखना है और आपका काम हो जाएगा। बावजूद इसके अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो ये जो नंबर आपके सामने स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहा है seven six seven eight double six double eight two seven, आप इस पर कॉल करके अन्य कोई भी जानकारी हो कि किस तरह का कोर्स है, किस तरह की चीज़ें हैं, इसमें क्या होगा, किस तरह से होगा, आपके मन में जो भी पर्सनल सवाल हैं आप यहाँ पर आके पूछ सकते हैं, आपको ज़रूर समाधान मिल जाएगा। तो ठीक है भाई, बहुत छोटी सी और बहुत संक्षिप्त में मैंने ये बता दिया है। ये क्यों बताया है, अब आपको लग रहा होगा कि भाई बेचने वेचने आ गए, तो देखो यार बेचने वगैरह कुछ नहीं आए हैं, है ना। आपको जो करना है आप जानते हैं आप किस स्थिति में हैं, आप बहुत पढ़े लिखे विद्यार्थी हैं और आप एक ऐसी ऐसी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं जिसमें आपको एक बहुत सूझबूझ और समझ की ज़रूरत होती है। आप ऑलरेडी उतने समझदार हैं, आपको क्या करना है, आपके लिए कितना और क्या उचित है वो आप जानते हैं, उस तरह से एक्ट करिए। अगर आपको वाकई में इस कोर्स की नीड हो, अगर आपको ज़रूरत हो तभी लीजिएगा, अदरवाइज लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। अपना टाइम वेस्ट और पैसा वेस्ट नहीं करना है। अगर आपको वाकई में इसकी ज़रूरत है तभी लीजिए। अगर आपके कॉन्सेप्ट हिले पड़े हैं या अगर, अगर आप चाहते हैं कि मुझे थोड़ा बहुत रिवाइज करना है तभी लीजिए।
मैं बिल्कुल कतई नहीं कहूँगा उन लोगों को जिनको सब ऑलरेडी आता है और फिर भी ये कोर्स लें तो कोई मतलब नहीं है भाई, आपका समय और पैसा वेस्ट होगा। लेकिन अगर आपको वाकई में ज़रूरत है, आपके कॉन्सेप्ट बिल्कुल थोड़े हिले हैं या फिर आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत है और आपको धीरे-धीरे थोड़ा-थोड़ा रिवाइज भी करना है, तो ये फिर आपके लिए बेस्ट है। इससे बेस्ट आपको अभी तक, अभी तो जितने भी मार्केट में चल रहे हैं इससे बेस्ट मुझे लगता नहीं कि आपको कोई कोर्स मिलेगा। क्यों मैं ये क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि आप खुद, खुद को ये मालूम पड़ जाएगा कि हमने इसमें जो चीज़ें ली हैं वो एकदम बेसिक से, जीरो से लेके आपको हीरो लेवल तक लेके गए, है ना, बेसिक से। और मैं आपको एक क्वेश्चन पर इतना समय व्यतीत करके बताता हूँ सारी चीज़ें कि आपको उसके सारे आयाम पता पड़ जाते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि हम कैसे करते हैं तो उसके लिए भी इसी चैनल पे बहुत सारे, अ, लेक्चर्स डले हैं, आप वहाँ जाके देख सकते हैं। ठीक है भाई। और, और भी आपकी जो भी क्वेरी हो, ये सामने आपके पास नंबर है, इसको देख लीजिए। बस हम, मुझे इतना ही कहना था, अब मैं विदा लेता हूं और आप पढ़ते रहिए, मस्त रहिए और अपनी तैयारी में जरा भी कोताही नहीं बरतिए, एकदम जोश के साथ और होश के साथ लगे रहिए। यू आर द वॉरियर्स, योद्धा हो आप लोग। ठीक है, थैंक यू सो मच।